सम्राट पृथ्वीराज चौहान राजकीय महाविद्यालय अजमेर से Pratibha Sharma, भूगोल सह आचार्य। आज भौतिक भूगोल में हम ब्रह्मांड के विषय में जानेंगे। ब्रह्मांड में Galaxy के विषय में जानेंगे। तो एक दृष्टि इस स्लाइड पर लें कि वास्तव में हमारी जो Galaxy, जिसका अंग हमारा सौरमंडल है, उस पर उसके सम्मुख यदि दृष्टि ऊपर से दृष्टिपात किया जाए तो ये चक्रीनुमा जो दिखाई दे रही है स्पाइरल, इस प्रकार का आकार रहेगा। और यदि पार्श्व से इस पर दृष्टिपात किया जाए तो जैसे एक मसूर के दाल का दाना होता है, उस प्रकार ये दिखाई देती है। अब हम प्रारंभिक स्थिति से शुरू करते हैं, ब्रह्मांड की एक झलक और उसके बाद Galaxy के बारे में। तो पृथ्वी के चारों ओर ऊपर जो असीमित आकाश है उसी को हम अंतरिक्ष या ब्रह्मांड कहते हैं। In fact the entire space surrounding the earth, whether seen or unseen, can be termed as universe. इस ब्रह्मांड में निहित आकाशीय अनेकों आकाशीय पिंड हैं, जिसमें Galaxy है, अनेकों गैलेक्सीज हैं, जिसमें असंख्य तारे, तारे परिवार, नक्षत्र, ग्रह, उपग्रह, उल्का, धूमकेतु आदि सभी आकाशीय पिंड जो हैं या तो ठोस अथवा गैसीय पिंड के रूप में विद्यमान हैं। So this universe in fact consists of countless host of cosmic cosmic और celestial bodies which in fact differ in size and structure, and a number of galaxies, numberless galaxies instead, they can be found, they are found in the universe where uh, the stars with their star families, uh, the various planets, their satellites, comets, meteors, etc. occur, and either they are in the gaseous form or in the solid state. अब बात करते हैं Galaxy के विषय में। ये हमने ब्रह्मांड के विषय में जाना, क्योंकि ब्रह्मांड का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा Galaxy है। विभिन्न गैलेक्सियां हैं और उसमें अनेकों असंख्य आकाशीय पिंड हैं। As we have said that the universe, uh, this galaxy is in fact the part of a universe, very important part of universe. अब बात करते हैं Galaxy की। यह अत्यधिक प्रकाशमान पिंड है और जिसके केंद्र के चारों ओर ज्वलनशील गैसें भिन्न आकार व दिशा में विस्तृत हैं। So this entire sky constitutes of continuous shining mass girding uh, girding where uh, inflammable gas, gases they spread in different form and in different directions. तो Galaxy का आकार सामान्यतः मसूर के दाने की भांति होता है। जैसे भी हमने पूर्व में कहा कि मसूर के दाल के दाने की भांति, कि the shape of galaxy generally our galaxy resembles that of the lentil grain, अर्थात यह केंद्र से उभरा हुआ तथा पार्श्व से चपटा व विरल है। That is from its centre it is a bit thick, it possesses thickness at the center and the edges become uh, very flat and sparse. ब्रह्मांड तथा Galaxy के भिन्न सदस्य अपनी दशा को तीन प्रमुख सिद्धांतों पर यथावत बनाए हुए हैं। So all the celestial bodies that of the universe and the galaxy, they, they maintain their position, their condition, uh, on the basis of three principles. तो तीन वो सिद्धांत हैं। नंबर एक गुरुत्व का सिद्धांत, दूसरा जड़त्व का सिद्धांत और तीसरा अपकेंद्रीय बल। So on the following three principles all the celestial bodies maintain their position in the universe, and these three principles are principle of gravity, principle of inertia and the centrifugal force. अब बात करते हैं आकाशगंगा के बारे में। Galaxy के विषय में हमने जाना कि बहुत सारा किस तरह का ये Galaxy से अभिप्राय क्या है कि ये चारों तरफ एक प्रकाश का पुंज होता है जो विभिन्न आकृतियों में देखने को मिलता है। तो हम बात करते हैं हमारा सौरमंडल किस Galaxy, कौन सी Galaxy है हमारा सौरमंडल। तो हमारा सौरमंडल आकाश गंगा नामक Galaxy का हिस्सा है जिसके भिन्न नाम है आकाश गंगा, दूधिया पथ, ऐरावत पथ। तो ये भिन्न नाम है जो हमारी Galaxy को दिए गए हैं, जिसका अभिन्न अंग हमारा सौरमंडल है। तो basically our galaxy, our solar system instead is an important part of uh, the galaxy which is so called, which is uh, given the different names, that is Akash Ganga, uh, Milky Way and the Airavat Path. So uh, it is basically this term Aka, uh, the Milky Way, it has been derived from the Greek word because galaxy in Greek language refers to Milky. तो ये दूधिया पथ जो शब्द लिया गया है क्योंकि देखने में ये जो हमारी आकाश गंगा है, हमारी जो Galaxy है, ये बिखरे हुए दूध के निशान समान दिखाई देती है और सर्पीली है आकृति में, तो इसीलिए इसे दूधिया पथ के नाम से या मिल्की वे के नाम से विशेषतः जाना जाता है और इसके commonly it is known as Akash Ganga also. इसकी आकृति मसूर के दाने जैसी है तथा आकार और विस्तार सर्पीला है। ये हम पूर्व में भी बता चुके हैं, अभी चर्चा की जा चुकी है कि आकृति तो इसकी मसूर के दाने जैसी है, that is the shape of the our galaxy resembles that of the grain of lentil seed and it is spiral in shape और इसका विस्तार सर्पीला है, सर्पीले आकार में विस्तृत है। इसका व्यास लगभग एक लाख प्रकाश वर्ष, केंद्रीय मोटाई दस हजार प्रकाश वर्ष है। So the diameter of our galaxy is one lakh light years and the thickness is around ten thousand light years. हमारा सूर्य आकाश गंगा के केंद्र से पच्चीस हजार प्रकाश वर्ष से भी अधिक दूरी पर स्थित है। And our solar system in the sun, the important family member of our solar system, it is at it is more than uh, the distance of 25,000 light years from the center of our galaxy, that is Akash Ganga. Akash Ganga में सूर्य के समान असंख्य तारे स्थित हैं and numberless uh, stars occur, they exist in Akash Ganga, uh, and the nearest star, the nearest sun to our sun is Proxima Centauri, which is 4.5, 4.3 light years distance. So, आकाश गंगा में सूर्य के समान असंख्य तारे स्थित हैं और सूर्य का निकटतम तारा जो है वो प्रॉक्सिमा सेंचुरी है, जो कि पृथ्वी से 4.3 प्रकाश वर्ष की वर्ष की दूरी पर स्थित है। तो ये हम पहले भी ये बात बताई जा चुकी है कि तारे से अभिप्राय होता है कि वह आकाशीय पिंड जिसकी स्वयं की ऊर्जा एवं प्रकाश हो। तो सूर्य हमारा मंडल का प्रमुख तारा सदस्य है और जो तारे की बात हमने कही कि पृथ्वी से निकटतम अन्य सूर्य या अन्य तारा जो हमारे मिल्की वे, हमारी आकाश गंगा का है, वो प्रॉक्सिमा सेंचुरी है। सूर्य लगभग वृत्ताकार पथ पर 220 किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से 250 मिलियन वर्ष में आकाश गंगा की परिक्रमा पूर्ण करता है। ये समस्त जितने भी आकाशीय पिंड हैं, ये या तो अपनी धुर्री पर घूम रहे हैं अथवा किसी न किसी एक आकाशीय अन्य आकाशीय पिंड के चारों ओर परिक्रमण भी करते हैं। All the celestial bodies, either they are rotating on their own axis or they do revolve around one or the other celestial body. Where, uh, whereas as far as the sun is concerned, uh, it revolves around the Akash Ganga at the rate of 220 kilometers per second and the one revolution is completed in 250 million years. हमारी आकाशगंगा के निकट 20-25 Galaxy हैं, जिसमें निकटतम Galaxy एंड्रोमेडा Galaxy है। There are around 20 to 25 galaxies that surround our Akash Ganga and the closest galaxy to our Akash Ganga is Andromeda galaxy. अब एक दृष्टि डालते हैं ये इस स्लाइड पर जिसमें टाइप्स ऑफ गैलेक्सीज दी हुई हैं कि किस किस तरह की। तो हबल जो था उसने बताया 1936 में कि मूलतः सारी जो गैलेक्सीज हैं उनकी आकृति की दृष्टि से उन्हें तीन वर्गों में रखा जा सकता है। एक सर्पिली, दूसरी दीर्घवृत्तीय आकार की और तीसरी है अनियमित आकार की। अब इसमें एक बार दृष्टिपात करें स्लाइड में, ये इलिप्टिकल नीली वाली ऊपर, फिर स्पाइरल, ये इलिप्टिकल का मतलब दीर्घवृत्तीय आकार की, स्पाइरल मतलब सर्पीली और इरेगुलर ये है अनियमित आकृति की। तो ये हुआ Galaxy के प्रकार के विषय में। अब एक बार इस पर दृष्टिपात करते हैं Galaxy के प्रकार के विषय में। Now let's have a look about the types of galaxy that occur in the universe. आकार विस्तार की दृष्टि से Galaxy को तीन वर्गों में रखा जा सकता है। On the basis of shape and their stretch in the universe, these galaxies can be categorized into three groups. पहला सर्पीला आकार, दूसरा दीर्घवृत्तीय आकार और तीसरा अनियमित आकार। First is spiral, second one is elliptical and the third one is irregular. And as it is shown in the slide, you can very well, uh, make out what the shape these particular type of galaxies occupy. तो ये स्लाइड में दिए गई आकृति के हिसाब से भली भांति जाना जा सकता है कि जब हमने सर्पीली आ, आ, जो Galaxy है उसके विषय में बात किया तो ये चक्री नुमा है जिसके किनारे, जिसकी धुरियां बाहर निकली हुई हैं, उसके सिरे निकले हुए हैं चक्रनुमा। फिर दूसरी है इलिप्टिकल, वो केवल चपटी जलेबी नुमा है और इस तरह की आकृति है। और अनियमित मतलब जिसका आकार विस्तार के विषय में कुछ कह पाना संभव नहीं है कि कहाँ कहाँ तक किस आकृति में वो फैली होगी। So if we visualize the three, uh, uh, the uh, first one is the spiral, where the edges or the spikes of the galaxy, they eject out of the shape, whereas the other one, elliptical, so-called elliptical, possesses the elliptical shape, and the last one is irregular, where the shape cannot be decided, where the uh, arms of the galaxy stretch out.
दुग्ध मेखला तथा एंड्रोमेडा Galaxy जो है आकार में सर्पीली है। So our Milky Way and the closest galaxy to our uh, galaxy Milky Way, that is the Andromeda Galaxy, are spiral in shape. सर्पीली आकाश गंगाएं कुल ज्ञात गैलेक्सियों का 80% निर्धारित करती हैं। Till date the spiral known galaxies contribute to around 80%. दीर्घवृत्तीय गैलेक्सियों में चक्राकार भुजाएं नहीं होती हैं, जिनका प्रतिशत लगभग 17 है। And the elliptical galaxies, as it is already said, they are, uh, circular, and but the spikes do not eject out, uh, in the elliptical galaxies, and they, uh, constitute to around 17% in the universe. शेष ज्ञात गैलेक्सियां अनियमित आकार की हैं। And the third one, that is the irregular ones, are the remaining galaxies occurring in the universe. So this was all about what do we understand by galaxy, what do we know about our galaxy, that is the Milky Way, and what all shapes do the galaxy, uh, possess. तो अभी हमने आज के अध्याय में जाना कि Galaxy से अभिप्राय क्या है। ये ग्रीक भाषा का शब्द है जिसका अभिप्राय मिल्की है, दूधिया है, इसीलिए इसको दूधिया पथ का नाम दिया गया है। इसके अतिरिक्त हमने जाना कि आकाश गंगा, ये जो Galaxy है उसमें से हमारी Galaxy कौन सी है, हमारा सौर मंडल किस Galaxy में आता है, वो आकाश गंगा में। और उसके तीन नामों को भी हमने जाना कि दूधिया पथ, that is the Milky Way, Akash Ganga as well as the Airavat path. और ऐरावत के विषय में हम भली भांति जानते हैं कि हमारे धर्म ग्रंथों के हिसाब से इंद्र का हाथी जो सफ़ेद रंग का है, तो ऐसा अनुभव होता है जैसे आकाश में इंद्र के हाथी का दूधिया पथ बिखरा हुआ है। So we learn today about galaxy, the meaning, uh, the galaxy of our solar system to which our solar system belongs, and what all shapes, uh, in how many shapes do the galaxy occur in the universe.